Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. आज हम आपसे एक ऐसा प्लांट शेयर करेंगे जो कि थोड़ा सा डिफरेंट है और आप में से बहुत से लोगों ने ये प्लांट देखा भी होगा और बहुत से लोग ऐसे होंगे जो इसको फर्स्ट टाइम देख रहे होंगे। ये प्लांट मुझे बहुत ज़्यादा पसंद था और मैं ये सोच रही थी कि ये मुझे कहाँ देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि मोस्टली ये साउथ में या फिर नॉर्थ ईस्ट एरिया में मिलता है देखने के लिए, लेकिन ये हमारे उत्तर प्रदेश में हमें देखने के लिए मिला, जो कि एक तरह से काफ़ी शॉकिंग भी था, क्योंकि इमेजिन नहीं किया था कि ये मुझे उत्तर प्रदेश में ही देखने के लिए मिल जाएगा। और इसकी जो पत्तियाँ होती हैं, आप देख रहे होंगे, बिल्कुल एक बनाना प्लांट की तरह होती हैं, जैसे केले की पत्तियाँ होती हैं वैसे ही इसकी पत्तियाँ देखने में लगती हैं। और सामने से मैं फर्स्ट टाइम ही इस प्लांट को देख रही हूँ और इतनी अच्छी बात रही कि इस पर फ्लावर्स भी आ रहे थे, तो हमने सोचा हमारे व्यूअर्स के लिए शूट कर लेते हैं। ये जो प्लांट है ये मुझे सारनाथ में देखने के लिए मिला, बनारस में। तो अगर आपका कभी जाना होता है तो ज़रूर इस प्लांट को देखिएगा, बहुत ही सुंदर पेड़ था और इसके आसपास भी कई पौधे लगे हुए थे जो कि एकदम डिफरेंट थे, वो भी आपसे शेयर करेंगे। कहीं भी घूमने चले जाएं लेकिन अपने Plantss Space के व्यूअर्स को बिल्कुल नहीं भूलते हैं और जब भी कुछ नया दिखता है तो आपके लिए छोटी सी वीडियो ज़रूर शूट कर लेते हैं। तो ये प्लांट तो बनाना प्लांट जैसा है और इस पर ये रेड कलर के फ्लावर्स हैं। ये एक फ्लावर स्पाइक होती है जिसमें कई सारे ये फूल जैसे लगे हुए होते हैं, हैंगिंग फ्लावर होता है एक तरह का ये, और ये प्लांट कहलाता है Heliconia Rostrata. इसको Lobster Claw के नाम से भी जानते हैं क्योंकि केकड़े के पंजों की तरह, जो आगे पंजे होते हैं उसके पंजों की तरह इसके फ्लावर होते हैं। लेकिन ये जो फ्लावर आपको दिख रहा है इसके अंदर ये जो बड़े-बड़े से पंजे जैसे दिखाई दे रहे हैं, इसके अंदर एक छोटा सा फ्लावर होता है और उसी में ही इसका रस होता है, यानी जो इसका नेक्टर होता है, जो इसका रस होता है, उसी के लिए जो चिड़िया होती हैं वो इस फूल के पास आती हैं और इसका रस लेना पसंद करती हैं। ये जो पेड़ है छोटे पॉट में भी आप लगा सकते हैं, बड़े पॉट में भी लगा सकते हैं और ज़मीन में भी लगा सकते हैं। यहाँ पर ये ज़मीन में लगा हुआ है और देखिए कितना ज़्यादा फैला हुआ है। और इसको जो इसकी प्रोपगेशन है वो इसके राइजोम्स से होती है। जैसे हम हल्दी का प्लांट ग्रो करते हैं, चलिए हल्दी रहने दीजिए, आपने अदरक तो देखा ही होगा, जैसे अदरक होता है, या आपने कैना लिली देखी होगी, इस पर भी हमने वीडियो शेयर की थी, उसको हमने बाहर निकाला था ज़मीन से, तो वो वीडियो आप चेक कर लीजिएगा। उसी की तरह बिल्कुल इसके राइजोम्स होते हैं, उसी की तरह इसकी प्रोपेगेशन की जाती है। ज़मीन से निकाल कर इसका पौधा, जो भी इसका बेबी प्लांट साइड में है, उसको आप बाहर निकाल लीजिए। अगर थोड़ा बहुत टूट भी जाता है, जो अदरक जैसी इसमें गांठ होती है, अगर वो टूट भी जाए तो कोई परेशानी की बात नहीं है, ये ग्रो हो जाता है। ये कम से कम धूप में भी ग्रो हो जाता है, लेकिन इसको ब्राइट लाइट की ज़्यादा ज़रूरत होती है। कम से कम इसको दो तीन घंटे की धूप ज़रूर मिलनी चाहिए। इंडोर काफ़ी लोग इसको ग्रो करते हैं, कहते हैं कि इसको इंडोर ग्रो किया जा सकता है, लेकिन फ्रेश एयर और ब्राइट लाइट बहुत ज़रूरी है, तभी ये प्लांट अच्छी ग्रोथ कर पाएगा और आपको फ्लावर्स भी दे पाएगा।
तो मैंने तो नहीं सोचा था कि मुझे ये मिल जाएगा, लेकिन अगर कभी साउथ में जाना होता है या ऐसी जगह जहाँ ये प्लांट हमें नर्सरी में मिल जाए तो मैं तो इस प्लांट को ज़रूर लेकर आऊँगी। और हो सकता है ये ऑनलाइन भी मिल जाए तो सर्च करेंगे तो आपसे ज़रूर शेयर करेंगे। हमारे यहाँ की ये लोकल नर्सरी में ये नहीं मिलेगा और ना ही मिलता है, कभी देखा भी नहीं, क्योंकि इसकी पत्तियाँ बनाना जैसी हैं, आपको दूर से ही नर्सरी में ये देखने के लिए मिल जाएगा। बाकी ज़मीन में लगा हो तो इसकी जो हाइट है वो 10 फीट तक जा सकती है लगभग, और छोटे पॉट में आप लगभग 6 से 8 इंच के पॉट में भी ग्रो कर सकते हैं, लेकिन उसमें शायद फ्लावरिंग आपको ना मिले तो कम से कम 12 इंच के गमले में तो इसको ज़रूर ग्रो कीजिए। और ज़मीन में लगाते हैं फिर तो बात ही कुछ और है, क्योंकि इतनी अच्छी फ्लावरिंग होगी, प्लांट भी अच्छी ग्रोथ करेगा। बस एक बात का ध्यान रखना है कि ये राइजोम वाला प्लांट है, इसीलिए बहुत ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। मिट्टी में हल्की नमी रहे तो ही प्लांट अच्छी ग्रोथ कर जाता है। फ्लावर तो इसका इतना ज़्यादा खूबसूरत था, यहाँ पर प्लांट को टच नहीं कर सकते थे, फ्लावर को टच नहीं कर सकते थे, इसीलिए थोड़ा दूर से वीडियो शूट की है, लेकिन आप खुद ही देखिए। अगर आपने फ्लेमिंगो बर्ड देखा है तो मुझे तो ये कुछ कुछ फ्लेमिंगो बर्ड की ही फीलिंग देता है, और आप भी ज़रूर बताइएगा ये आपको कैसा लगता है। इसको Parrot Plant भी कहते हैं, क्योंकि कुछ लोगों को हो सकता है ये पैरट जैसा लगता हो, लेकिन हाँ ये नॉर्मल पैरट जैसा नहीं है, ये मैकाओ पैरट जैसा है, जो कि रेड और ग्रीन और येलो शेड में होता है। आपने देखा ज़रूर होगा कभी ना कभी। जो हेलिकोनिया प्लांट होता है इसमें लगभग 60 से ज़्यादा स्पीशीज़ होती हैं, जिनमें से ये एक है। तो आज एक ही शेयर कर रहे हैं, आगे कभी दूसरी मिलती है तो ज़रूर शेयर करेंगे। Thank you.